हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका WP Themes चैनल में इस चैनल में हम डिफेरेंट WordPress theme के इंस्टालेशन, उसके Demo Import और उसके Features के बारे में जानते हैं तो आज हम आपके लिए लेक्या हैं एक बहुत ही नायाब theme जिसका नाम है WIM यह basically architecture और interior design के लिए बनाय गया theme है और यह Elementor पर बनाया है बिल्कुल नया बनाया यह theme और यह July 2020 में ही आया है इसके updates भी आ रहे है regular तो इस theme के हम Demo's को देख लेते हैं इस theme में कई सारे Demo दिये गए हैं जिसमें architecture main, creative studio, lighting solutions, interior design, shop store, studio walk modeling beam, modern home, portfolio, showcase, minimal, maintenance 12 layout आपके पास available है इस theme में और हम अगर main demo की बात करें तो यह main demo का फिस्टनिंग लुक का और अगर आप देखें तो यह right panel पे social connects दिये हुए है और modern design के साथ यह theme बनाए गया है सुन्दर look है इसका तो अगर आपने interior design या architecture का कोई website बनाना है तो यह theme आपके लिए बहुत ही बढ़िया selection है क्योंकि बल्कुल नया है और duplication होने की कोई चांस नहीं है तो आईए हम install करते हैं BIM Architecture Interior Design Elemental WordPress theme मेरे पास है WordPress का press installation जिसमें 2020 WordPress theme default installed है भी इस पे scratch से हम BIM install करेंगे और मेरे पास है BIM का theme pack तो BIM के theme pack में हमें मिला है demo data documentation licensing Wim zip और Wim child तो हम इसका intro lesson start करते हैं WordPress के dashboard पे जाय है Appearance themes add new upload theme प्लॉट करना है या अगर समय बचाना चाहते हैं तो सीधा सर्वर पे भी इसे हम अप्लोट करेंगे और सर्वर पे अप्लोट करने के लिए अप्लोट करना है विम डॉट जिप लाइट विट थीम है और जल्दी अप्लोट हो जाएगा तो विम डॉट जिप को एक्स्ट्रेक्ट करने और जिप फाइल और कोई भी अडिशनल फाइल अगर है तो इसको डिट कर दें क्योंकि अब हमें उसकी जुरूत नहीं है विम फोर्डर के अंदर हमारी फाइल के सारे एक्टम एलिमेंट्स आ गए है डबलो की पैनल पर जाएं थीम्स और यहां विम थीम आ चुका है थीम के डिटेल्स देख लें विम वर्शन 1.0.7 विम वर्शन 1.0.7 विम is a modern creative wordpress theme for agency to show their works एक्टिवेट कर लें एक्टिवेशन के साथ ही हमें required plugins का alert आता है जो के हमें install करना है तो begin installing plugins करेंगे हम तो यह सारे required plugins के set मौजूद है यहां पर एक एक करके हम install करेंगे सारे को एक साथ install करने की कोशिस ना करें क्योंकि अगर कोई error आया तो पता नहीं चल पाता है better elementer add-ons तो elementer page builder सबसे पहले install करना चाहिए ताकि add-ons उसके साथ ही काम करेगा सबसे पहले elementer करते हैं elementer activate असके बाद better elementer add-ons यह elementer install करने के बाद welcome page पर जाता है तो वापिस हम plugins पर चले जाते हैं बाद बाद? बढ़द? तो वाद? यह फिवल बाद? बाद? फ्याद? भूबे बादिध एक्टिवेक्ट, कॉंटेक्ट फर्म 7, एक्टिवेक्ट प्लग इन से, तो किसी को इग्नोर नहीं कर सकते हैं, एक्टिवेक्ट, वन क्लिक देमो इंपोर्ट, एक्टिवेक्ट, यह थीम रिडक्स फ्रेमवर्क पर बना है, जो कि काप्य अच्छा फ्रेमवर्क बाने जाता है, तो रिडक्स, रिडक्स एक्टिवेक्ट, रिवल्यूशन स्लाइडर, एक्टिवेक्ट रिवल्यूशन स्लाइडर, इवाटे मार्केट की जरत नहीं है, मेल चिम फ्रॉर्वरड प्रेस कर लेते हैं, एक्टिवेट और WooCommerce अगर swap के साथ हमें देखना तो WooCommerce Activate और WooCommerce Activate करने के साथ हमें एक basic setting करनी होती है वह हम कर लेते हैं, पेज कर रिफ्रेस्स करने से वह आ जाता है, मैं डेमो के लिए रोडेटर डाल दाल दाला हूँ, आप और इनली डालें, कर दो देना है, आप ठालडोा एह सकता है, बाता है, आता है, आता मैं एहाँ है, क्यारं उाक्टेस्स की हैं, आता हैे, मार रिessन उते電先 है कर दो दो बाना वहां है, यहां बिम सेलेक्ट करना है, continue with my active theme, jetpack की भी में जिरूत नहीं है, तो इस तरह से हमने theme और सारे plugin से install कर लिये हैं, एक बार हम अपनी website को भी देख सकते हैं, क्योंकि theme और plugin इस्टॉल करने के बाद सारे elements सही से आ गया है, तो यह default page लोड हो गया है, अब हमें demo की ज़रूत है, demo content की, तो demo content अब import करेंगे, appearance के अंदर, vim import data है, उसको click करें, तो यह सारे options, जो 12 layout का है हमारे पास, सारे आ गये हैं, तो इस में से जो भी आपको अपने website के लिए suitable लगी, कोई भी चुन सकते हैं, हमने main demo देखा था, तो उसी को करेंगे, architecture demo को import करते हैं, इसमें थोड़ा समय लगेगा, तो page को refresh ना करें, और नहीं leave करें, import finish हो गया है, एक card, एक-दो media file नहीं आ पाया है, अगर जरुरत परी तो हम दोबारा import run कर सकते हैं, लेकिन main video हम अपनी website को देख सकते हैं, कुछ file नहीं है, तो इसको हम चेक कर लेते हैं, हम pages में जाएं, all pages चेक कर लें, तो pages हमारे home main आ चुका है, और media files अगर हम चेक करें तो, media files भी सारी आ चुकी है, तो एक बर हम main home को देख लेते हैं, अंजी हां, यह हमारी पूरी website import हो चुकी है, demo content, और इसके सारे contents भी आ चुके हैं, pages, एक दो हम चेक कर ले सकते हैं, यह अलाकि demo website पर जा रहा है, क्योंकि जितने pages हमने import करें तो उतने ही आ हैं, और उतने ही provided भी हैं, तो यह home page हमारे बिल्कुर complete है, और कुछ भी उसमें shooter नहीं है, जैसा कि अब देख सकते हैं, सारे features काम कर रहे हैं, तो यह website हमारी त्यार है, अपने content को डालने के लिए, mean while हम page को home page बना सकते हैं, dashboard पे, इस page को home page बना लेते हैं, तक कि हमारी website त्यार हो जाए, अपरे इंदर customize option में जाए, और home page setting एक option होता है, जिस पे हम एक one static page चुनके, home main को select करके publish कर देंगे, तो अब हमारी website का यह home page बन गया है, इसको further customize करके आप अपने प्योगिता के हिसाब से, अपने website बना सकते हैं, आइए एक बार हम theme panel देख लें, इसमें से हम अपने website की सारी setting कर सकते हैं, इसमें हमें मिला है, styling, preloader, cursor, header, header logo, header social, footer, blog, site panel, footer logo, footer social, portfolio setting, blog setting, typography, import, export, जिस का अप्योग करके आप website को customize कर सकते हैं, और हमारी website त्यार है, आपकी जरुवत को पूरा करने के लिए, इस theme को import करने में या installation में अगर आपको कोई problem आती है, तो इस video के discussion में लिखें, मैं आपकी जरुद साहता गरूँगा, इस channel को subscribe कर लें, क्योंकि मैं आपके लिए बहुत अच्छ अच्छ थीम लेकर आने वाला हूँ, थैंक्स पर वाचिंग व्पेपेंस चनेल